गाइस कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to factory data reset Lava Blaze 2 5G। So guys आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ लावा के इस डिवाइस को आप किस तरीके से Full Reset कर पाएंगे, Fectory Data Reset कर पाएंगे। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर जाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है सिस्टम, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है रीसेट ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है erase all data factory reset, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है इरेज ऑल डाटा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, इस यहाँ से डिलीट करने के बाद आपका सारा डाटा डिलीट हो जाता है, फ़ोटोज़, वीडियोज़, कॉन्टैक्ट नंबर सब कुछ डिलीट हो जाता है। अगर आपको यहाँ से फ़ोटो, वीडियोज़ या फिर कुछ भी कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह बचाने हैं तो दूसरे फ़ोन में बैकअप ले लें, दूसरे फ़ोन में आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लें पहले से। ओके, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इरेज ऑल डाटा पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ कर देना है। पैटर्न ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर इरेज ऑल डाटा पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फ़ोन बंद हो जाता है, स्विच ऑफ हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोन स्टार्ट होगा कुछ सेकेंड्स के बाद। ओके, तो यहाँ पर हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। और अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आपको इस फ़ोन की और वीडियोस देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको इस फ़ोन की बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। ओके, तो यहाँ पर फ़ोन स्टार्ट हो चुका है और इसे खुलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो हम अभी वीडियो को पॉज कर देते हैं। सो गाइस यहाँ पर हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट टाइम सेटअप कर लेना है। ओके, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से स्किप कर देना है और यहाँ से सेटअप ऑफलाइन करेंगे, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की ओर स्वाइप करना है, एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से आप अपना पैटर्न लगा सकते हैं या फिर कोई भी पासवर्ड डाल सकते हैं, बट यहाँ से स्किप कर देते हैं, स्किप एनी भी कर देते हैं। ओके, और उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोन रेडी हो चुका है। ओके, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है, कंप्लीट सेटअप हमारा हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने डिवाइस का Full Reset करने के बाद complete setup first time setup कर पाएंगे। अब यहाँ पर कोई भी फ़ोटो नहीं होगा इस वीडियो फ़ोन में और यहाँ पर कोई लॉक नहीं होगा। ओके, तो इस तरीके से आप अपने डिवाइस को रीसेट कर पाएंगे। सो गाइज आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।